Hello friends, welcome to study capsule. हम आशा करते हैं आपको हमारा चैनल पसंद आ रहा है। Thank you so much friends for your support and your feedback. आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने से आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस का अपडेट मिलता रहेगा। हमारे वीडियोस अगर आपको पसंद आ रहे होंगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर भी कीजिए। Thank you so much friends, आपके सपोर्ट की वजह से ही हमारे वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख रहे हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम्स है, क्वेरीज है रिलेटेड to Study तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, मेल कर सकते हो। हमारा ईमेल आईडी है studycapsule15@gmail.com और आप हमारा Facebook पेज भी फॉलो कर सकते हो। हमारा Facebook पेज है www.facebook.com/studycapsule। तो फ्रेंड्स, आज के हमारे वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं cabinet minister and their constituencies. तो देखो फ्रेंड्स, Cabinet Ministers जो है ये कैबिनेट मंत्री होते हैं जो कि कैबिनेट को रिप्रेजेंट करते हैं। किसी भी देश की हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी को कैबिनेट कहा जाता है और कॉन्स्टिट्यूएंसी मतलब चुनाव क्षेत्र होता है। ये स्टैटिक जीके का टॉपिक है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। Upcoming exam point of view से एक से दो क्वेश्चन इस टॉपिक पर पूछे जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहला नाम है हमारे प्राइम मिनिस्टर आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का, जो कि कैबिनेट मीटिंग के चेयरपर्सन हैं। इनका जो पोर्टफोलियो है इनमें फोर पॉइंट्स आते हैं, जिसमें पहला है personnel public grievances and pension, second है department of atomic energy, third है डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस और फोर्थ है all important policy issues and all other portfolios not allocate to any minister. ये सारे डिपार्टमेंट जो है ये आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के पोर्टफोलियो में आते हैं और इनका जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है, इनका जो चुनाव क्षेत्र है वो है वाराणसी, जो कि उत्तर प्रदेश में आता है। तो फ्रेंड्स, हमारे पहले Cabinet Minister का नाम है श्री राजनाथ सिंह। इनका जो पोर्टफोलियो है ये है होम affairs और इनका जो चुनाव क्षेत्र है ये है लखनऊ, जो कि उत्तर प्रदेश में आता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये ध्यान में रखने के लिए हमने एक सिंपल ट्रिक बताई है जहाँ पर हम सिंपल सेंटेंस बताएंगे जिससे आपको उनका कॉन्स्टिट्यूएंसी, पोर्टफोलियो और Cabinet Minister ये ध्यान में रहेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हाँ, वो जो सिंपल सेंटेंस है वो कैसे है कि लखनऊ में जो घर है उस पर राज करेगा राजनाथ सिंह। ठीक है, लखनऊ में जो घर है उस पर राज करेंगे राजनाथ सिंह। इससे लखनऊ that means उसके उनके कॉन्स्टिट्यूएंसी का नाम पता चलता है, घर पर यानी कि होम, इससे पोर्टफोलियो पता चलता है और राजनाथ सिंह राज करेंगे यानी कि Cabinet Minister का नाम पता चलता है। ठीक है, तो ये आपको सेंटेंस ध्यान में रखना है।
अगले Cabinet Minister का नाम है श्रीमती सुषमा स्वराज। इनका पोर्टफोलियो जो है ये है एक्सटर्नल affairs. एक्सटर्नल affairs मतलब देश के बाहर का जो कि कामकाज है, जो भी देखरेख है, ये सभी सुषमा स्वराज जी के अंडर में आता है। और उनका जो चुनाव क्षेत्र है, उनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो है विदिशा, जो कि मध्य प्रदेश में है। देखिए फ्रेंड्स, सुषमा स्वराज जी को विदेश मंत्री भी कहा जाता है, तो इन्हें ध्यान में रखने के लिए हम एक सिंपल सेंटेंस बनाएंगे जो कि कैसा होगा, हमारी सुषमा मध्य प्रदेश से विदेश चली गई। हमारी सुषमा मध्य प्रदेश से विदेश चली गई। इस एक सेंटेंस में आपको ये तीनों चीज़ें पता हो रही है, तो ये ध्यान में रखिए। नेक्स्ट Cabinet Minister का नाम है श्री अरुण जेटली। ये बहुत ही फेमस पर्सनालिटी है, हम सबको पता है। इनका जो पोर्टफोलियो है ये है फाइनेंस एंड कॉरपोरेट affairs और इनका जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो है गुजरात। इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ध्यान में रखिए। अगले Cabinet Minister का नाम है श्री एम वेंकैया नायडू और उनका जो पोर्टफोलियो है वो है urban development, housing and urban poverty alleviation, information and broadcasting और इनका जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो है राजस्थान। तो देखिए फ्रेंड्स, वेंकैया नायडू जो है ये शहरी विकास मंत्री है, तो इसे इन्हें ध्यान में रखने के लिए हम एक सिंपल सेंटेंस बनाएंगे जो इस तरीके से रहेगा कि शहर का विकास करने के लिए नायडू जी राजस्थान से आए हैं। शहर का विकास करने के लिए नायडू जी राजस्थान से आए हैं। इस तरीके से आपको कॉन्स्टिट्यूएंसी, पोर्टफोलियो और Cabinet Minister का नाम ध्यान में रहेगा। तो अगले Cabinet Minister का नाम है श्री नितिन जयराम गडकरी। उनका पोर्टफोलियो जो है वो है road transport and highways, shipping और उनका जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो है नागपुर, जो कि महाराष्ट्र में आता है। इसे ध्यान में रखने के लिए हमने अगेन एक सिंपल सेंटेंस बनाया है जो कि इस तरह से है, नितिन जी नागपुर में शिपिंग का बिजनेस कर रहे हैं। नितिन जी नागपुर में शिपिंग का बिजनेस कर रहे हैं। इस एक सेंटेंस में ये तीनों चीज़ें फॉलो हो रही है, इसलिए आपको ये सेंटेंस ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट Cabinet Minister का नाम है श्री मनोहर पर्रिकर। इनका पोर्टफोलियो है डिफेंस और इनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है ये है उत्तर प्रदेश, ठीक है फ्रेंड्स। तो श्री मनोहर पर्रिकर जो है ये रक्षा मंत्री है, तो इन्हें ध्यान में रखने के लिए हम एक सेंटेंस बनाएंगे जो कि इस तरीके से होगा कि हमारी रक्षा, रक्षा यानी कि डिफेंस, हमारी रक्षा करने के लिए मनोहर जी यूपी से आए हैं। हमारी रक्षा करने के लिए मनोहर जी यूपी से आए हैं। इस एक सेंटेंस में ये तीनों बातें जो है, मतलब तीनों चीज़ें, कॉन्स्टिट्यूएंसी, पोर्टफोलियो और Cabinet Minister का नाम कवर होता है, तो आपको ये ध्यान में रखना है। आगे देखते हैं।
आगे आगे के कैबिनेट मिनिस्टर का नाम है श्री सुरेश प्रभु। इनका पोर्टफोलियो जो है ये है रेलवेज और इनका जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है ये है आंध्र प्रदेश। ठीक है फ्रेंड्स, इसे ध्यान में रखने के लिए हम अगेन एक सिंपल सेंटेंस बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जैसे श्री सुरेश प्रभु, प्रभु जो है ये गॉड को हम बोलते हैं, जैसे भगवान होता है, भगवान को हम प्रभु बोलते हैं। तो इसे ध्यान में रखने के लिए हम कैसे बनाएंगे कि हम हमेशा कुछ भी हुआ तो हम हे भगवान ये क्या हो रहा है, इस तरीके से सेंटेंस हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे आपको कैसे बनाना है सेंटेंस कि हे भगवान एपी के रेल का क्या होगा। ओके, हे भगवान एपी के रेल का क्या होगा, मतलब भगवान जो है यहाँ पर कैबिनेट मिनिस्टर का नाम इंडिकेट करता है। ओके, एंड then AP के rail, that means AP Andhra Pradesh का इनिशियल एपी और रेल का क्या क्या होगा, मतलब यहाँ पर आपको पोर्टफोलियो भी समझ में आ रहा है। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट कैबिनेट मिनिस्टर का नाम है श्री डी वी सदानंद गौड़ा। उनका जो पोर्टफोलियो है इसमें आता है स्टैटिस्टिक एंड प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन, ये डिपार्टमेंट सदानंद गौड़ा जी के अंडर में आता है और उनका जो चुनाव क्षेत्र है वो है बैंगलोर नॉर्थ कर्नाटका। ये ध्यान में रखिए फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट है। अगले कैबिनेट मिनिस्टर का नाम है सुश्री उमा भारती। इनका पोर्टफोलियो जो है वो है water resources, river development and Ganga rejuvenation और इनका जो चुनाव क्षेत्र है वो है झांसी, जो कि उत्तर प्रदेश में है। इसे ध्यान में रखने के लिए हमने अगेन एक सिंपल सेंटेंस बताया है जो कि इस तरीके से है, उमा झांसी से गंगा जल लेके आई। उमा झांसी से गंगा जल लेके आई। देखिए ये एक एक सेंटेंस में कैबिनेट मिनिस्टर का नाम, पोर्टफोलियो और कॉन्स्टिट्यूएंसी ये तीनों आ रहे हैं। उमा झांसी से गंगा जल लेके आई। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट कैबिनेट मिनिस्टर का नाम है श्री रामविलास पासवान। इनका जो पोर्टफोलियो है वो है consumer affairs, food and public distribution और उनका जो चुनाव क्षेत्र है ये है हाजीपुर, जो कि है बिहार में। तो इसे ध्यान में रखने के लिए हम आ, कुछ इस तरीके से सेंटेंस बनाएंगे। जैसे देखिए यहाँ पे कैबिनेट मिनिस्टर का नाम दिया हुआ है रामविलास, तो इसमें से हम सिर्फ राम लेंगे। तो आ, इसका सेंटेंस कैसे बनाएगा देखिए, मंदिर में बिहार के राम खाना बांटेंगे। मंदिर में बिहार के राम, बिहार के राम खाना खाना यानी कि यहाँ पर फूड दिया हुआ है वो बांटेंगे। तो इस तरीके से आपको ये तीनों चीज़ें ध्यान में रहेंगी। नेक्स्ट कैबिनेट मिनिस्ट्री का मिनिस्टर का नाम है श्री कलराज मिश्रा। उनका जो पोर्टफोलियो है इसमें आता है micro small and medium enterprises, जिसे लघु उद्योग कहा जाता है, और इनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो है देवरिया उत्तर प्रदेश, जो कि उत्तर प्रदेश में आती है।
ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको ध्यान में रखने के लिए हम एक सिंपल सेंटेंस बनाएंगे कि यूपी में मिश्रा जी ने लघु उद्योग शुरू किया है। यूपी में मिश्रा जी ने लघु उद्योग शुरू किया है। ये तीनों चीज़ें इस एक सेंटेंस में कवर हो गई, तो आपको इस ये सेंटेंस ध्यान में रखना है। अगले Cabinet Minister का नाम है श्रीमती मनेका संजय गांधी। उनका जो पोर्टफोलियो है ये है वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, यानी कि महिला एंड बाल विकास केंद्र, और इनका जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है ये है पीलीभीत, जो कि उत्तर प्रदेश में आता है। ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट Cabinet Minister का नाम है श्री अनंत कुमार। इनका जो पोर्टफोलियो है इसमें आते हैं chemicals and fertiliser and parliamentary affairs, और इनका जो चुनाव क्षेत्र है वो है बैंगलोर, साउथ कर्नाटका। आगे है श्री रविशंकर प्रसाद, ये हमारे Cabinet Minister का नाम है और इनका जो पोर्टफोलियो है इसमें आता है law and justice, electronics and information technology, और इनका जो चुनाव क्षेत्र है वो है बिहार। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखने के लिए हम अगेन एक सिंपल सेंटेंस बनाएंगे। तो वो सेंटेंस किस कुछ इस तरीके से होगा कि रवि ने लॉ की डिग्री बिहार से पास की है। रवि ने लॉ की डिग्री बिहार से पास की है, जिसमें ये तीनों चीज़ें आ रही है। ठीक है, तो ये सेंटेंस आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। नेक्स्ट Cabinet Minister का नाम है श्री जगत प्रकाश नड्डा। इनका पोर्टफोलियो जो है वो है हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर और इनका जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो है हिमाचल प्रदेश राज्यसभा। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, पोर्टफोलियो में एच that means health और constituency Himachal Pradesh that means H P. तो यहाँ पर हम Cabinet Minister का जो लास्ट सरनेम है जैसे कि नड्डा, तो यहाँ से हम इनिशियल एन लेंगे, then H and then H P, मतलब एन एच एच पी, इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है। अगले Cabinet Minister का नाम है श्री अशोक गजपति राजू पसपति और इनका जो पोर्टफोलियो है वो है सिविल एविएशन, जिसे उद्यान कह उद्यान कहते हैं। ये हमारे उद्यान मंत्री है और इनका जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है ये है विजयनगरम आंध्र प्रदेश, ठीक है, जो कि आंध्र प्रदेश में आता है। तो इसे ध्यान में रखने के लिए हम एक ट्रिक बनाएंगे। यहाँ पे देखिए अशोक गजपति राजू पशुपति, यहाँ पे लास्ट में जो पति है इसको हम कंसिडर करेंगे और इसमें से एक सेंटेंस बनाएंगे जिससे आपको ये तीनों चीज़ें ध्यान में रहेंगी। पति का उद्यान एपी में है, ये हमारे उद्यान मंत्री है। तो देखिए पति का उद्यान एपी में है जो कि आंध्र प्रदेश। कंस्टिट्यूएंसी आ रहा है, पोर्टफोलियो आ रहा है और मिनिस्टर का नाम भी आपको ध्यान में रह रहा है इस सेंटेंस की वजह से। ठीक है, तो नेक्स्ट Cabinet Minister का नाम है श्री अनंत गीते। इनका जो पोर्टफोलियो है वो है heavy industries and public enterprises, जिसे भारी उद्योग मंत्री भी कहा जाता है, और इनका जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो है रायगढ़ महाराष्ट्र।
तो इसे ध्यान में रखने के लिए आप एक फिर से सिंपल सेंटेंस बना सकते हैं, जैसे कि अनंत गीते जी ने महाराष्ट्र में भारी उद्योग शुरू किया है। अनंत गीते जी ने महाराष्ट्र में भारी उद्योग शुरू किया है। ठीक है, तो ये सेंटेंस से आपको ये तीनों चीज़ें ध्यान में रहेगी। तो नेक्स्ट Cabinet Minister का नाम है श्रीमती हरसिमरत कौर बादल और इनका जो पोर्टफोलियो है वो है फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ और इनकी जो कंस्टिट्यूएंसी है वो है भटिंडा, जो कि पंजाब में आता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे Cabinet Minister का जो नाम दिया हुआ है श्रीमती हरि हरसिमरत कौर बादल, तो यहाँ पे जो लास्ट बी है उसे कंसिडर कीजिए। Then उनकी जो कंस्टिट्यूएंसी है वो भी भटिंडा, उनका भी इनिशियल बी से आता है और यहाँ पे पोर्टफोलियो जो है वो F, that is food processing institute. तो आपको ये तीनों तीन इनिशियल ध्यान में रखना पड़ेगा बी बी एफ, जिससे आपको ये चीज़ें ध्यान में रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम आगे देखते हैं। नेक्स्ट Cabinet Minister का नाम है श्री नरेंद्र सिंह तोमर। इनका जो पोर्टफोलियो है ये है rural development, Panchayati Raj and drinking water and sanitation और इनका जो कंस्टिट्यूएंसी है ये है ग्वालियर, जो कि मध्य प्रदेश में आता है। अगले Cabinet Minister का नाम है श्री चौधरी बीरेंद्र सिंह। उनका पोर्टफोलियो है स्टील, उनकी कंस्टिट्यूएंसी जो है हरियाणा, ये ध्यान में रखना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट Cabinet Minister का नाम है श्री जुएल ओरम। इनका जो पोर्टफोलियो है ये है ट्राइबल affairs और इनकी जो कंस्टिट्यूएंसी है वो है सुंदरगढ़ ओडिशा, जो कि ओडिशा में आता है। यहाँ पे लास्ट में देखिए ओरम एंड ओडिशा, दोनों दोनों का इनिशियल सेम है तो ओ एंड ओ, ठीक है। और इनका जो पोर्टफोलियो है ये है ट्राइबल affairs, तो आगे हम टी अटैच कर देंगे, मतलब ये हो जाएगा ओ ओ टी, ठीक है। मतलब तीनों चीज़ें आपको ध्यान में आ जाएंगी। Then next cabinet minister का नाम है श्री राधा मोहन सिंह। इनका पोर्टफोलियो जो है वो है एग्रीकल्चर एंड फार्मर वेलफेयर और इनका जो चुनाव क्षेत्र है वो है पूर्वी चंपारण, जो कि बिहार में आता है। अगले Cabinet Minister का नाम है श्री थावर चंद गहलोत। इनका जो पोर्टफोलियो है वो है सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट और इनकी जो कंस्टिट्यूएंसी है वो है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट Cabinet Minister का नाम है श्रीमती स्मृति जुबिन ईरानी। ये पहले हमारी एचआरडी मिनिस्टर थी और उनका जो पोर्टफोलियो है ये है टेक्सटाइल। उनका चुनाव क्षेत्र जो है वो है गुजरात। ये ध्यान में रखना है फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट है।
अगले Cabinet Ministers का नाम है डॉक्टर हर्षवर्धन। उनका पोर्टफोलियो जो है ये है science and technology and earth sciences और उनकी जो कंस्टिट्यूएंसी है मतलब उनका जो चुनाव क्षेत्र है वो है चांदनी चौक जो कि दिल्ली में आता है। नेक्स्ट Cabinet Ministers का नाम है श्री प्रकाश जावड़ेकर। इनका जो पोर्टफोलियो है ये ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट है, मतलब पहले स्मृति ईरानी जी थी, अब उनकी जगह पर प्रकाश जावड़ेकर जो है वो एचआरडी मिनिस्टर है। ठीक है, ये ध्यान में रखना है। और उनकी जो कंस्टिट्यूएंसी है ये मध्य प्रदेश है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से जो Cabinet Ministers और उनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है हमने इस वीडियो में देखी है। आपको जो भी क्वेरीज है प्रॉब्लम से रिलेटेड to Study तो आप हमें मेल कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो। So thank you friends for watching this video.